स्वाल ना ममीश, 80,000 एक्विट सेयर 100 रुपे इशू किये, जो इशू किये उनी सेयर पैस से बापस मिल गए, 25 रुपे एप्लिकेशन देने अलॉट्मेंट, 1st call, 1st call पर इसा दाई पाज दाई पस्टर नहीं दी, हरों गड़ लिया, आपको क्या गड़िया इशू कर दिया इसा पहले आपके एप्लिकेशन, पैसा आजने की एंट्री क्या हो जाएगे आपके, बैंक, एक्विटी, सेयर एप्लिकेशन, कितना देर गाए, 25 रुपे पत्च्याट कितना बादे दो सो, यह बता है आपके, 20 लाग, 20 लाग हो यहा भी कर देंगा हम 20 लाग हो, फिर एप्लिकेशन अकाउंट दी यार, 2, एक्विटी, सेयर, कापिटल, वह भी कितनी है, आपके 20 लाग, यह कंप्लीट, फिर एंटालोट्मेंट। अलोट्सम्ल desire, 0100 अलोट्मेंट पहले 8Angs, 200 लाग हो गिर एक्विटी, सेयर, 10 लाग हो जाएगे आपके, 80 जार सेयर, 25 अब पैसा आने की एंट्री तो क्या हो जाएगी आपके bank account DR2, equities, allotment वो होता है आपके 54,00,00 तो यहां भी करदेंगे, हम 54,00,00 तो फिर हैं आपके first call की एंट्री तो जाएगी relative entry, equities, first call to equities, capital वो होती है आपके 20 एंट्री सोड़ा लाग होता है यहां भी करदेंगे 16,00,00, यहां भी करदेंगे 16,00,00, अब कैसा आने की entry? यह जाएगी आपके bank account DR2, equities, allotment, first call, first call की एंट्री तो फिर होता है आपके? पंद्रा लाग रुपया पिर अब अब हरन रन करो पुरे यहां करते हैं वाँ पुरे सेर काम में ले लिए हमने पूरी रेट यहां जाएगा आपके पूरे पूरे रुपया में 100 रुपय तो कितना होता है आपके पांच लाग रुपया होते हैं तो एक लाग रुपया यहां पर पिछे बचा आपके चार लाग रुपया आएंगे आपके सेर फॉर्पिटेट अब वापस रिश्यू करो वापस आपको करना है रिश्यू पैसा आया बैंक एकांट डियार रिश्यू गणदा असी रुपय के इसास से पर पांच लाग रुपय के इसास से देच दी तो कितने रुपय होते हैं चार लाग रुपय के इसास से अब आपके लाग तो इक्विटी सेर केपिटल कितनी है आपके पांच लाग या भी आजाएंगे आपके पांच लाग सिंपल अब आपके लास्ट में माँ आपके लाग रुपय आपके लाग रुपय यहां भी होता है आपके लाग रुपय लाग रुपचे इसमें अब इसकॉंट है तो शिंपल हो गया